भीम ने सोचा कि कैसे अपनी कल्पनाओं को एक साथ लेकर एक नई दुनिया बना सकते हैं। उन्होंने अपनी सिक्षा और अनुभग को इस योजना में लगाने का फैसला किया। जिसमें हर चीज भविस्य से जुड़ी होगी। उन्होंने गाह में एक छोटा सा स्कूल सुरू किया। जहां बच्चों को खुसी, समरुद्धी और बिज्ञान की साथ सिक्षा दी जाती थी। उन्होंने अपनी सोच को बदल कर वहां का माहोल एक नए तरीके से खुसाल और सयोगी बनाया। भीम की विशेस्ताय ये थी कि वो हर बच्चे की कलपना को महत देता था। उन्होंने बच्चों को उनके सपनों को पूरा करने के लिए प्रशाहिद किया। और सभी बच्चों को अपने सपने साकार करने का मौका दिया. जिसे हर बच्चा कुद को कुछ अच्छा करने के काबिल बन सके. समय बीता गया और भीम की स्कूल का नाम धीरे धीरे बड़ा होता गया. उन्होंने इसे सपनों का स्कूल नाम दे दिया. यहां बच्चे सपनों को साकार करने के लिए एक जगा पाते थे उस्कूल में सब खुट सपनों जो सकते वो बच्चे अपने कलपना से भरी पूई भी चीज बना से